अब आज के दिन में 17 लोग आ गए हैं, वहां से आते हैं, वो बराबर कोशिश करते हैं आने के लिए जब आते हैं, वहां से बंदुग लेके आते हैं, आईडी लेके आते हैं, पिछले दिनों में उन्होंने चन लोग हैं, घर में रखने की कोशिश करते हैं, उनको एक तो हमने एक इसको एक higher level पे access to the public और एक मेरे लिए जैसे मैंने बार बार पहले से भी कहा है कि मेरे लिए एक learning sessions होता है यह access देने पर जो variety of problems हैं उसकी एक एहसास होता है और एक messaging भी जाती है अपने police की community में अपने officers और पूरी police की जो तंत्र है उसको भी एक messaging जाता है access की क्या importance है और यह बार बार जो मैं जगा जगा पे दोहराता हूं कि community के साथ हम policing करना चाहेंगे और community की consent से करना चाहेंगे जहां तक संभव हो जहां तक मुमकीन हो इसका एक continuation है साथ में मुझे मौका मिल जाता है हमारे जो police के जो माट्यस family है उनके साथ interaction करने के लिए police के कुछ और families होते हैं उनके और मसाइल होते हैं उसको समझने के लिए और उसको हल करने के लिए एक मौका मिल जाता है तो यह कुल मिलाके आवाम की जो complaints हैं ग्रवानसे से issues हैं उसकी जानकारी और उसको हल करने के लिए एक कोशिश और अपने पुलिस के जो एहलकार हैं जो मातायद हैं जो परसोनेल हैं उनका families की जो गठिनाईयां हैं जैसे अभी बैठे बैठे किसी ने कहा कि साथ गर में घरवाला जो है उसकी और इस तरीके से हम दे सकते हैं तो यह सिलसला है इसी का एक कड़ी है इसा है कि हम सब लोग जो है इस बात पर हमें हमें एक satisfaction है इलेक्शन जोने पूरु अमन हुआ और इसमें वोटिंग वोटर्स की टर्नाउट जो हाई रहा और यह एक अच्छी आगाज है और हम चाहेंगे कि इसका जो पोजिटिव बेनेफिट है वो आगे एक ट्रिगर करें एक सेकुरूटी की एक भर्चियोस साइकल को आगे लेने में यानि कि पीछे की तरफ ना हो यह आगे की तरफ बड़े कि हमारी बनियादी तोर पर यह है कि अगर अमन रहेगी तभी elections हो पायेंगे अगर डर नहीं रहेगा तभी Лोग freely वोट कर पाएंगे अगर खौफ नहीं रहेगा तो बंदा election में खड़ा होने का जरूरत करेगा नहीं तो अगर खोप रहेगा चाहे किसी भी साइट से फिर आम आदमी जैसे आप है मैं हूँ मतलब मैं अपने को इसलिए कह रहा हूँ कि कल जब मैं वर्दी से बाहर चला जाओंगा या कहीं जहां पर मैं यहां डीजी हूँ जहां नहीं कि मैं भी इलेक्सन लड़ू या भोट डालू तो उसके लिए एक बगेर खोप वाली एक माहूल बननी चाहिए उस महाल को कैसे हम बरकरार रखना चाहेंगे उसके लिए हम हमें हमें इस चीज की फिकर है और हम उसको मेंटेन करने के लिए कभी-कभी हम हमें उस चीज को ले बनने के लिए हमें कुछ लोगों के खिलाफ करवाई करने पड़ ती है Sir, any message to the masses? Sir, any message to the masses and the police down the lines? Sir, the message from a police officer, be of whichever rank he is, is always this, that please accept this, we have to be tough against some people. Police, by definition, is law enforcement. आप मेरे से आज इस बकत बात कर सकते हैं क्योंकि आप आपको पत्राव नहीं था, आप आप आए मेरे पास, टाइम लिया आप आए, आप जब जाएंगे आपको उमीद रहेगी कि आप घर में पहुंचेंगे, बिच-बिच में आपको खलल नहीं पड़ेगी, आप किसी तरीके के परिशानी में नहीं आएंगे, अचानक कहीं कि जगल पर फसेंगे नहीं, कोई आपको रोकेगा नहीं, टोकेगा नहीं मरे, तो उस महोल को बनाने के लिए हमको कुछ लोगों के खिलाब कारवाई करने पड़ती है, और वो कारवाई जब हम करते हैं, हम इस बात का भी एसाथ कि हम ट्राफिक अक्सिडेंट को मडर नहीं बनाना चाहते हैं, जिसका जो गुना बनता है, उसी गुना के हिसाब से हम चलना चाहते हैं, पर हम लॉइंफॉर्स्मेंट एजन्सी होने के नाते लॉइंफॉर्स करेंगे, तो इसमें हमें मदद चाहिए इसमें लोगों का पुरा सपोर्ट चाहिए और लोगों का पुरा सपोर्ट मिल भी रहा है हमें, इस बात का भी हमें एहसास है, जी सर, रिसेंटली टॉप कमांडर एलिटी का यहां मारा गया है पुलवामा में, तो अब क्या है, मिलिटन्सी का घ्राफ क्या है, एक्ट्वल इन कश्मिय अरुगा, ऐसा है, मैं कहीं और एक जगह पे मैंने यह बताया, कि हम एक टेररिज्म, जो रेजिडेंट टेररिज्म से हम फरेंट टेररिज्म की तरफ जा रहे हैं, रेजिडेंट टेररिज्म का मतलब हो गाए कि हमारे अपने लड़के जो तादाद में सामिल होते थे वह कम होने लगा है, हमारी यह कोशिश रही है कि कम्युνुटी के साथ मिलके हम यह पहले तै करे कि कोई इन में दाखिल नहों तो कोई किसी महा की किसी बेहन की किसी भाई की भाई जो है या बेटा या खामत जो है इसमें सामिल नहां इसकी जाननверж रहे और जब इस voilà कोई मों पेला ये कोसिश रहती है कि अधा क्यों उसको कैसे रुखा जाए तो तो जो कोशिश ए उसकी वाइलेंस कम हो रहा है, हम यह चाहेंगे कि यह किसी की घर ना टुटे, कहीं पे भी किसी की घर के आंगर में कोई भी किसम की बातमदारी ना हो, अब फॉरेंट टेररिजिम है, अब आज के दिन में 17 लोग आ गए हैं, वहां से आते हैं, वह बराबर कोशिश करते हैं, जब आ पैसा तो लेके नहीं आते हैं, मेडिसिन तो लेके नहीं आते हैं, नोकरी तो नहीं लेके आते हैं, अस्पताल तो नहीं लेके आते हैं, आते हैं बंदूग लेके आते हैं, तो मेरा तो यह गुजारिश रहेगा, कि वहां आने के बाद, जो लोग उनको सपोर्ट करते हैं, चन लोग हैं, घर में रखने की कोशिश करते हैं, उनको एक जगह से दूसरे जगह ले जाने में उनको बदत करते हैं, छिपाने की कोशिश करते हैं, हम मजबूर हैं उनके खिलाब कारवाई करने के लिए, सक्ट सक्ट का करवाई करने के, ताकि बाकी लोग बचा रहें, बच झाल झाल